Hello guys, welcome to our YouTube channel Khanabadosh. तो आज फिर एक नए ब्लॉग में मिलते हैं, नई वीडियो में मिलते हैं। आपके लिए लेके आए हैं आपके अपने भाई khanabadosh. सबको कर देंगे मदहोश, क्योंकि अब आ गए हैं आपके अपने भाई khanabadoshbysakhtlaunde. तो गाइस जैसा कि आज हम आए हैं gopal di kulfi पे, तो आज का ये ब्लॉग शुरू करने से पहले मैं आपको एक और सख्त लौंडे से मिलवाता हूँ जो कि हमारी टीम का मेंबर है। ये है टोनी हमारा भाई, एक और सख्त लौंडा दिल्ली का हमारी टीम में, khanabadoshbysakhtlaunde. Welcome to our team khanabadoshbysakhtlaunde Tony. अब मिलके करेंगे खाने को एक्सप्लोर, घूमेंगे फिरेंगे, टफरी मारेंगे, नई नई जगह दोस्तों आपको दिखाएंगे। तो अब हम आ गए हैं gopal di kulfi के ऑनर पे। बाबूजी जय बोलेगी।
क्या बोले कि
बाबूजी मैं बस ये पूछना चाहता था आपसे कि आपकी कितनी पुरानी दुकान है?
पचपन साल हो गए सर, फिफ्टी फाइव ईयर।
तो पचपन साल हो गए हैं gopal di kulfi को। और यहाँ पे क्या क्या मिलता है बाबूजी?
यहाँ पे सर्दियों में gajar ka halwa
ये तो आपका एक्सक्लूसिव हो गया।
और गर्मियों में कुल्फी, फलूदा, रसमलाई, ठंडा दूध और रसगुल्ले।
तो गर्मियों में इनके पास मिलता है ठंडा दूध, रसमलाई, फलूदा कुल्फी और रसगुल्ले। और जो इनके एक चीज और बताना चाहता हूँ, जो इनके रसगुल्ले होते हैं ना, वो प्योर bangali rasgulle हैं जो चाशनी में डूबे हुए होते हैं। ये नॉर्मल किसी स्वीट कॉर्नर की तरह रसगुल्ले नहीं है कि आपको डब्बे में पैक होंगे और मिल जाएंगे। ये प्योर चाशनी में डूबे रसगुल्ले होते हैं, जैसा कि आप लोगों ने स्कूल टाइम में भी खाए होंगे जब साइकिल पे भैया आते थे ना, एक बॉक्स लेके उसमें से ऐसे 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 चाशनी वाले रसगुल्ले निकलवाते। तो आज हम बाबूजी का वो ट्राई करेंगे रसगुल्ले और इनका गरम gajar ka halwa जो कि इनका एक्सक्लूसिव है, जो सिर्फ आपको दिवाली से लेके होली तक मिलता है। तो अब हम ट्राई करते हैं इनकी ये दो डिशेस। तो एक चीज मैं यहाँ पे आपको और दिखाना चाहता हूँ, ये जो gajar ka halwa है ना, ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये प्योर देसी घी में बनाया जाता है और यहाँ पे देसी घी यूज किया जाता है। तो ये हैं इनके bangali rasgulle, ये देखो चाशनी में कैसे भीगे पड़े हैं।
तो बाबूजी एक प्लेट में चार पीस आते हैं।
प्लेट में चार पीस है।
तो ये देखो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये बंगाली रसगुल्ला है, ये देखो ये अलग से चाशनी है इसकी, ये देखो ये होता है बंगाली रसगुल्ला चाशनी में डूबा हुआ। तो अब हम इसको खाते हैं। ओए होए होए होए, मीठे का तो स्वाद ही आ गया, गजब भाई गजब। रसगुल्ला इतना सॉफ्ट है कि मुंह में जाते ही घुल रहा है, और चाशनी बिल्कुल फर्स्ट क्लास बढ़िया। आहा मजा ही आ गया। तो अब ये आ गया हमारा एक्सक्लूसिव यहाँ का gajar ka halwa. ये देखो खोया काजू, ये देखो ये देखो घी ऊपर ही ऊपर तैर रहा है, ये देखो। ओए होए, मन कर रहा है कि पूरी की पूरी इनका जितना gajar ka halwa इतना खा लूं, फिर उसके बाद मैं तो खरगोश ही हो जाऊंगा, इसलिए इतना ट्राई करता हूँ। ये भाई साहब बहुत गर्म है, थोड़ा ठंडा करना पड़ेगा। ये इसमें खोया और काजू मिक्स किया, ये चम्मच उठाया, ओए होए होए होए, gajar ka halwa, इसे कहते हैं टिपिकल gajar ka halwa जो हमारे घर पे बनता है। ऐसा काजू काजू और खोया इसमें इतना भरपूर है ना कि मैं जो बाइट ले रहा हूँ ना उसमें हर बाइट के साथ काजू साथ में आ ही रहा है। मीठा नपातुला फर्स्ट क्लास, खाने में इतना स्वादिष्ट है कि यहाँ पे आप आ सकते हैं और खाना खाने के बाद मीठे का स्वाद उठा सकते हैं। और ये दुकान बारह महीने खुली होती है। इसकी टाइमिंग मैं आपको बता देता हूँ,
दोपहर दो से रात के बारह बजे तक।
दोपहर दो से रात के बारह बजे तक खुली होती है। सातों दिन काम होता है अंकल।
छुट्टी होती है महीने के आखिरी बुधवार।
महीने के आखिरी बुधवार बाबूजी की छुट्टी होती है, यानी gopal di kulfi की छुट्टी होती है। तो महीने के आखिरी बुधवार आप लोग यहाँ पे ना आए, नहीं तो आपको ये दुकान बंद ही मिलेगी। और नियर बाई ये पड़ती है gopal di kulfi, liberty cinema है, लिबर्टी सिनेमा के साथ ही पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप के साथ ये दुकान है। तो खाना खाने के बाद गाइस अपनी फैमिली के साथ आए, यहाँ पे मीठा एंजॉय करें।
तो होप करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो khanabadosh चैनल को यूट्यूब पे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें आके ज़रूर बताएं, ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम आपको ऐसी अच्छी जगहों पे जाते रहें और बढ़िया बढ़िया चीज़ें दिखाते और खिलाते रहें। तो फिर मिलते हैं, गुड नाइट, शब्बा खैर, स्वीट ड्रीम्स, नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.